Cause I just wanna go, go, go to the deep end.
आज इस वीडियो में फ्रेंड्स हमारे पास vivo का Y200e है और आपको बताएंगे इस फोन की अमेजिंग हिडन फीचर जो कि काफी यूजफुल है। जैसे कि फोन का स्क्रीन इस तरह से ऑन है और आपको सेक करना है, फोन का फ्लैश लाइट ऑन हो जाता है। आपका लॉक स्क्रीन है, आपको volume down button long time press करके रखना है तो आप देखोगे कि आपका यूट्यूब एप्लीकेशन ओपन हो गया है। इसी तरह से आप स्क्रीन को डबल टैप करके लॉक कर सकते हो, ऑन कर सकते हो और जैसे ही फोन को आप पिकअप करेंगे, जैसे कि फोन आपका रखा हुआ है, ये आप जब पिकअप किया, फोन का स्क्रीन ऑटोमेटिक ऑन हो गया। तो आप इन फीचरों को कैसे ऑन कर सकते हो और क्या क्या फीचर्स फोन में आपको देखने को मिलते हैं जिनके बारे में आज इस वीडियो में आपको पता चलेगा। तो ये वीडियो आपके लिए काफी यूजफुल हो सकती है, वीडियो को लास्ट तक देखिए। अगर वीडियो अच्छा लगता है तो मुझे कमेंट करके जरूर से बताइए। और फ्रेंड्स अगर आप चाहते हो और ऐसे ही नए नए अपडेट, नए अपडेट के फीचर, तो इस चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि नए नए अपडेट की जानकारी आपको इसी चैनल पर मिलती रहेगी। तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए। चलिए फ्रेंड्स आप इस वीडियो को बिना टाइम वेस्ट करते हुए शुरू करते हैं। इस फोन में आपको ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग का फीचर देखने को मिल जाता है, जिसमें आप ऑटो कॉल रिकॉर्ड कर सकते हैं। अगर चाहें तो किसी नंबर की कॉल को रिकॉर्ड करा सकते हैं, केवल जो नंबर आपने सेलेक्ट किए हैं। तो इसके लिए फोन की डायलर को ओपन करने के बाद थ्री डॉट पर जाने पर आपको कॉल सेटिंग देखने को मिल जाएगा। कॉल रिकॉर्डिंग पर क्लिक करने के बाद सभी नंबर की आप यहाँ से कर सकते हो। कोई नंबर सेलेक्ट करनी है तो यहाँ क्लिक करके आप कस्टम पर जाएंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आप कॉन्टैक्ट में से उन नंबर को सेलेक्ट कर सकते हैं जिसकी आप कॉल को रिकॉर्ड करना चाहें, वो भी विदाउट अनाउंसमेंट के इस फोन में कॉल रिकॉर्ड हो जाती है। इस फोन में कभी भी आपको दो एप्लीकेशन एक साथ यूज करना हो तो बहुत आसानी से आप कर सकते हो। जैसे कि यूट्यूब एप्लीकेशन के साथ किसी और ऐप का यूज करना है तो थ्री फिंगर से इस तरह से क्लिक कर दीजिए, आपका स्प्लिट स्क्रीन ऑन हो जाएगा। बैकग्राउंड में किसी आप दूसरे एप्लीकेशन का कुछ इस तरह से ओपन करा सकते हैं। तो यहाँ पे आप चाहें तो इसको स्विच कर सकते हैं, इस तरह से आप इसको चेंज भी कर पाओगे। एक एप्लीकेशन को ज्यादा एरिया में भी आप कुछ इस तरह से क्लिक करा के यूज कर सकते हैं। इस फोन में आपको स्मार्ट विंडो का भी फीचर देखने को मिल जाता है। स्मॉल विंडो में क्या होता है, जैसे आपने ये वाला एप्लीकेशन ओपन किया, रिसेंट बटन को प्रेस करने के बाद जब आप यहाँ पर क्लिक करोगे और इस आइकन पर जब आप क्लिक कर लेते हैं तो ये आपका कुछ इस एरिया में आपको देखने को मिल जाता है। आप यहाँ पर क्लिक करके इसको फुल कर पाएंगे। इसके अलावा अगर आप चाहें तो इसे पॉपअप में भी डाल सकते हो। जैसे कि आपका ये ओपन है, आपने ये साइड कर दिया तो यहाँ पर आपका ये पॉपअप में ऑन हो जाएगा। आप बैकग्राउंड में किसी भी एप्लीकेशन का यूज कर सकते हो, कहीं भी इसको आप इस तरह से एक्सेस भी करा सकते हैं। इस फोन में स्क्रीन कस्टमाइजेशन काफी अच्छी मिल जाएंगी, जैसे कि ऐप्स का शेप चेंज करना हो, कॉर्नर वगैरह आप चेंज करना चाहें तो बहुत आसानी से कर सकते हैं। स्क्रीन पर ट्रांजिशन इफेक्ट्स को ऐड कर सकते हैं। इसके लिए स्क्रीन पर टू फिंगर से पिंच इन कीजिए, यहाँ पर होम सेटिंग पर क्लिक करना होगा। जिसके बाद अगर आपको साइडिंग इफेक्ट्स चेंज करना है तो यहाँ पे आपको अलग-अलग इफेक्ट्स देखने को मिल जाएंगे। जब स्क्रीन पेज को आप चेंज करेंगे तो ये इफेक्ट्स आपको देखने को मिलेगा। अगर आप जो शेप वगैरह चेंज करना चाहते हैं तो इसके लिए भी आपको स्क्रीन पर टू फिंगर से पिंच इन करने के बाद होम सेटिंग पर क्लिक करना होता है। यहाँ पर राउंडेड कॉर्नर एज साइज पर आप क्लिक करेंगे, कितना आप साइज करना चाहते हैं ऐप्स का वो आप सेट कर सकते हैं, स्मॉल एंड लार्ज सेट कर सकते हैं। अगर आपने चेंज किया था तो रीसेट डिफॉल्ट को भी आप बाद में सेट कर पाओगे। इस फोन के जो कंट्रोल सेंटर में आप कलर देख रहे हो इसका आप कलर चेंज कर सकते हो बहुत आसानी से। अपना फेवरेट कलर वगैरह आप यहाँ पर लगा पाओगे। इसके लिए स्क्रीन पर टू फिंगर से पिंच इन कीजिए, यहाँ पे कलर एंड स्टाइल देखने को मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना है। यहाँ इस फीचर को ऑन करना है। अब आपको जितने भी वॉलपेपर के अंदर कलर देखने को मिलते हैं वो यहाँ पर आपको कलर ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। किस कलर को आप सेट करना चाहते हैं यहाँ पे जो भी अप्लाई किया उसी कलर आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर आप अपने हिसाब से भी कलर लगा सकते हो, बहुत सारे कलर अवेलेबल रहते हैं। तो जो भी आपको अच्छा लगे यहाँ पे आप अप्लाई कर दीजिए। अब आप देखोगे यहाँ पे ये कलर चेंज हो जाता है। इस फोन में बहुत सारे डायनेमिक इफेक्ट्स देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि कॉल आने पर आपको एक एज लाइट देखने को मिलती है, वो आप ऑन कर सकते हो। इसके अलावा फिंगरप्रिंट एनिमेशन स्टाइल वगैरह आप चेंज कर सकते हो। बहुत सारे इफेक्ट चेंज करने का ऑप्शन मिल जाएगा। इसको चेंज करने के लिए फोन की सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आपको डायनेमिक इफेक्ट्स देखने को मिल जाएगा, जिस पर आप क्लिक करेंगे। जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे आपको ये वाला फीचर क्लिक करना है और ये ऑन कर लेना है। इसके बाद आपको इस पर क्लिक करना है। अब आप चाहते हो कि ऑलवेज ऑन हो जाए आपका डिस्प्ले और यहाँ पर एज लाइट आपको देखने को मिले, तो यहाँ पर क्लिक करने के बाद डिफरेंट तरीके की आप एज लाइट देख सकते हो, सेट कर सकते हो। किस कलर में आप एज लाइट को लगाना चाहते हैं वो यहाँ पर आप सेट कर पाओगे। अपने हिसाब से कलर भी आप सेट कर सकते हो, जैसे कि आपने कलर सेलेक्ट किया, किस लाइट आपको किस कलर की यहाँ पे होना चाहिए वो आप अप्लाई कर पाओगे। एंड भी, भी सेट कर सकते हो और इतनी देर ये चले आपका वो भी ऑप्शन मिल जाएगा। आप चाहते हैं काफ़ी टाइम तक ये आपके इस तरह से रहे तो आप उसको भी सेट कर सकते हो। काफ़ी अच्छा फीचर लगता है ये वाला, जो कि आप लाइट आने पर मतलब कोई भी कॉल्स वगैरह आता है, नोटिफिकेशन आता है तो ये ऑन हो जाती है। इसका आप टाइमर भी सेट कर सकते हो, जैसे कि कोई कॉल वगैरह आता है और किस समय से किस समय तक ये ऑन रहे वो भी आप सेट कर पाओगे। होम स्क्रीन आफ्टर अनलॉकिंग का फीचर मिलेगा, जिसमें आप अपने इफेक्ट्स को सेव कर पाओगे कुछ इस तरह से। जैसे ही स्क्रीन अनलॉक होगी तो इस तरह का आपको व्यू देखने को मिलेगा ऐप्स पर, आप इस तरह से उसको अप्लाई कर सकते हो। फिंगरप्रिंट एनिमेशन पर क्लिक करने के बाद जो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट रहता है वहां पर जो एनिमेशन आपको देखने को मिलता है वो आप यहाँ पर से चेंज कर सकते हो। तो किस स्टाइल को आप ऑलवेज के लिए शो करना चाहते हैं वो आप यहाँ पर चेंज कर पाओगे। अगर आप चाहते हो एनिमेशन स्टाइल को चेंज करना फिंगरप्रिंट को, तो यहाँ पे आपको वो भी ऑप्शन मिलता है। आप अलग-अलग तरह की एनिमेशन स्टाइल फिंगरप्रिंट के लिए सेट कर सकते हैं। बैक बटन को प्रेस करने के बाद आपको फेस एनिमेशन का फीचर मिल जाएगा, जिसमें क्लिक करने के बाद आप फेस का एनिमेशन भी यहाँ पर आके चेंज कर पाओगे। अगर आप चाहते हैं चार्जिंग एनिमेशन चेंज हो जाए तो यहाँ पे आपको वो भी ऑप्शन देखने को मिलता है। आप अलग-अलग तरह की टाइम चार्जिंग की जो एनिमेशन है उनको अप्लाई यहाँ पर क्लिक कर सकते हो। तो जो भी अच्छा आपके लगे वो आप यहाँ पर आके अप्लाई कर, कर लीजिए। फोन में यूएसबी इंसर्ट का एक फीचर देखने को मिलता है, जिसका भी आप एनिमेशन यहाँ पे चेंज कर सकते हो। तो अलग-अलग एनिमेशन देखने को मिल जाएंगे, किस एनिमेशन को आप यहाँ पे अप्लाई करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। स्क्रीन ऑन ऑफ का भी ट्रांजिशन आपको देखने को मिल जाता है। जैसे ही स्क्रीन ऑन होगी तो इस तरह से लाइट आएगी, यहाँ पे आप सेट कर देंगे तो इस तरह से लाइट आएगी। तो जो भी स्क्रीन का लाइट आप ओपन कराना चाहते हो वो यहाँ पर क्लिक करके आप बहुत आसानी से कर सकते हैं। जब आप इस फोन को सेक करते हैं तो इस फोन की फ्लैश लाइट ऑन हो जाती है। इस फीचर को ऑन करना चाहते हैं तो इस फोन की सेटिंग में चले जाइए। सेटिंग में जाने के बाद यहाँ पर आने के बाद आपको स्क्रॉल डाउन करना पड़ेगा। आपको मिलेगा शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी, जिस पर क्लिक कीजिए। यहाँ क्लिक करने के बाद स्मार्ट मोशन पर क्लिक करना है। Shake to turn on the flash light को यहाँ से ऑन कर दीजिए। अब आपका स्क्रीन लॉक होगा। लॉक स्क्रीन पर स्क्रीन को इस तरह से ऑन कीजिए, फिर फोन को सेक कीजिए। आप देखोगे फोन की फ्लैश लाइट ऑन हो गई है। इस फोन में बहुत सारे स्मार्ट फीचर आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे। चलिए उनके बारे में भी आपको यहीं पर बता दिया जाए तो स्मार्ट स्क्रीन ऑन ऑफ पर क्लिक कीजिए। यहाँ पर आप चाहें तो फोन को जैसे ही पिकअप करेंगे फोन का स्क्रीन ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा, जिसके लिए आप इस फीचर को ऑन कर दीजिए। फोन टेबल पर रखा होता है और जैसे आप फोन को पिकअप करते हैं फोन का स्क्रीन ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा। इसके बाद आपको मिल जाएगा डबल टैप टू बैक। अगर आप इस फीचर को ऑन कर देंगे तो डबल टैप करके स्क्रीन को आप ऑन कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं डबल टैप करके आपका स्क्रीन ऑफ भी हो जाए तो आप इस फीचर को यहाँ से ऑन कर लीजिए, तो आप डबल टैप करके स्क्रीन को ऑफ भी कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आप कोई भी वीडियोस वगैरह देख रहे हैं और आप जैसे ही वीडियो से निगाह हटाएं, फोन ऑटोमेटिक जो वीडियो है वो पुश कर दे, तो यहाँ पे आपको ये भी फीचर मिल जाएगा जिसको आप ऑन करके रख सकते हैं। अगर आप कोई भी कंटेंट देख रहे हैं यूट्यूब या फिर आप फेसबुक वगैरह पर, और आपने जैसे अपना जो है वो हटाया और आपका वो वीडियो फिर ऑटोमेटिक पुश हो जाएगा। यहाँ पर आपको स्मार्ट कॉलिंग का फीचर देखने को मिलता है। इस फोन की कॉल को आप स्मार्ट बना सकते हो। तो यहाँ पे आपको स्मार्ट कॉल फीचर पहले ऑन कर लेना है। पहला फीचर रहेगा स्मार्ट आंसर का। अगर आप इस फीचर को ऑन कर देते हैं तो आपके फ़ोन पे कोई भी कॉल वगैरह आएगा और आप जैसे ही आप अपनी कॉल को रिसीव करेंगे तो आप स्क्रीन को टच करते हैं। तो आपने ये फीचर ऑन कर लिया। करना क्या है, रिंग होते फ़ोन को कान की ओर ले जाइए, ऑटोमेटिक आपकी वो कॉल आंसर हो जाएगी। स्मार्ट स्विच का फीचर मिलेगा। अगर आप इस फीचर को ऑन कर देंगे तो किसी से भी आप हैंड फ्री पर बात कर रहे हैं और हैंड फ्री फोन अगर आप अपने कान की ओर ले गए तो ऑटोमेटिक कान वाला जो स्पीकर है उसमें आवाज़ आना शुरू कर देता है। यहाँ पर स्मार्ट म्यूट का भी फीचर देखने को मिल जाएगा। अगर आप इसको ऑन कर देते हैं तो आपके फोन पर कवर यूज है, कवर आप इस तरह से फ्लिप कर देंगे तो वो कॉल म्यूट हो जाएगी। फोन को फ्लिप करके रख देंगे तब भी कॉल म्यूट हो जाएगी। तो इस तरह से आपको यहाँ पर ये फीचर भी मिल जाता है। जैसे फोन को पिकअप करेंगे तब भी आपकी कॉल म्यूट हो जाती है। इस फोन में आपको थ्री बटन नेविगेशन देखने को मिलते हैं। इन्हें हाइड करके आप लगा सकते हो इस फोन में जैसा नेविगेशन, या फिर आप थ्री बटन नेविगेशन की सेटिंग करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। तो इसके लिए फोन की सेटिंग में जाने के बाद स्क्रॉल डाउन करने पे आपको सिस्टम देखने को मिल जाएगा। यहाँ क्लिक करने के बाद सिस्टम नेविगेशन पर क्लिक कीजिए। अगर आप बैक बटन को चेंज करना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करके आप बैक बटन को चेंज कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं जैसा नेविगेशन का यूज करना तो यहाँ क्लिक करके आप जैसा नेविगेशन का इस फोन में यूज कर सकते हैं। यहाँ पे आपको एक लाइन देखने को मिलती है, इसको भी आप यहाँ क्लिक करके हाइड कर पाएंगे। इस फोन में आपको स्मार्ट साइड बार देखने को मिलता है। इसको आप इस तरह से ओपन कराएंगे तो यहाँ पे आपको कुछ ऐप सेलेक्टेड आपको देखने को मिलते हैं। इसकी आप सेटिंग कर सकते हैं। इसके लिए आप यहाँ पर क्लिक करके एडिट ऑप्शन पर क्लिक कीजिए, अपनी फेवरेट ऐप्स को यहाँ पर सेट कर लीजिए। अब जैसे कि आपका फोटो आप बहुत ज़्यादा यूज करते हैं तो यहाँ पर आप ऐड कर सकते हैं। नेटफ्लिक्स का यूज नहीं है तो आप इसको हटा सकते हैं। गूगल को यहाँ से रिमूव कर सकते हैं। तो जो भी एप्लीकेशन आपके फेवरेट रहते हैं जिनका आप ज़्यादा यूज करते हैं वो यहाँ पर आप सेट कर सकते हैं। इनका यूज़ क्या है चलिए आपको बताते हैं। जैसे कि आपने यहाँ पर किसी भी एप्लीकेशन का यूज़ कर रहे हैं, जैसे कि आप सेटिंग में हैं, अब अगर आपको क्रोम ब्राउजर यूज़ करना हो तो सिंपल आप डायरेक्टली यहाँ से फ्लोटिंग विंडो में इस ऐप का यूज़ कर पाएंगे। तो इस तरह से आप उसको रिसाइज कर सकते हैं, ये रिसाइज हो जाएगा, फ्लोटिंग विंडो में डाल सकते हैं, पॉपअप में इसको सेट कर सकते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा फीचर आपको मिल जाता है। एक और फीचर मिलेगा आपको स्मार्ट साइड बार के अंदर, जो भी रिसेंट में आप ऐप यूज़ कर रहे थे उनको भी आप यहाँ पर ऐड करा सकते हो। तो उसको सेट करने के लिए फ्रेंड्स फोन की सेटिंग में जाने के बाद यहाँ से स्क्रॉल करने पे मिलेगा शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी, जिस पर क्लिक करना होगा। यहाँ स्मार्ट साइड बार पर क्लिक करने के बाद आपको ये फीचर ऑन कर देना है। अब जैसे ही रिसेंट बटन को प्रेस करेंगे तो यहाँ पे आप रिसेंट में जो भी एप्लीकेशन काम कर रहे हैं वो आप यहाँ पर देख पाओगे। तो यहाँ से आप एक स्टेप वापस आ जाइए, कुछ और फीचर भी आपको मिल जाएंगे। जैसे कि इस फोन में आपको एस कैप्चर का फीचर देखने को मिलता है। आप डिफरेंट तरीके के इस फोन में स्क्रीनशॉट बना सकते हो। थ्री फिंगर से डाउन करेंगे स्क्रीनशॉट आ जाएगा। अपने कंट्रोल सेंटर को ओपन कीजिए, एस कैप्चर आपको यहाँ मिलेगा, इस पर क्लिक कीजिए। फनी स्क्रीनशॉट पर क्लिक करने के बाद आप अलग-अलग तरह के स्क्रीनशॉट बना सकते हो, जैसे कि हार्ड टाइप स्क्रीनशॉट बनाना हो या फिर आपको इनमें से कोई भी इमोजी सेट करना हो तो उसमें आप स्क्रीनशॉट बना सकते हो। इसके अलावा कुछ और भी फीचर रहेंगे जिसके लिए भी आपको यहीं पर क्लिक करना होगा स्मार्ट कैप्चर पर। यहाँ पर आपको फनी स्क्रीनशॉट देखने को मिल जाएगा। फनी स्क्रीनशॉट में ही कुछ और भी फीचर रहेंगे, जैसे कि फनी स्क्रीनशॉट पर क्लिक किया, लेसो स्क्रीनशॉट जिसमें आप स्क्रीन को अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हो जिस एरिया का स्क्रीनशॉट चाहिए। इसके अलावा कुछ और भी फीचर है जैसे कि डूडल स्क्रीनशॉट, जिसमें आप स्क्रीन पर कुछ भी लिखकर स्क्रीनशॉट बना सकते हैं। तो ये काफी डिफरेंट फीचर्स फोन में आपको देखने को मिल जाएंगे। क्रॉप स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो, जिसके लिए आप यहीं पर क्लिक करेंगे, इस ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे। अब जिस एरिया का स्क्रीनशॉट चाहिए वो आप इस तरह से फोन में बना सकते हैं। तो अब एक स्टेप और यहाँ से वापस आ जाइए। आपको स्मार्ट मोशन के मैंने सभी फीचर यहाँ पे बता दिए। क्विक एक्शन की बारी है, यहाँ पर बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देखोगे मेरा सेलेक्ट है ओपन यूट्यूब। अगर मैं यहाँ पर सेलेक्ट करूंगा किसी दूसरे एप्लीकेशन को तो वही एप्लीकेशन मेरा डायरेक्टली ओपन हो जाएगा जैसे मैं लॉक स्क्रीन से वॉल्यूम डाउन बटन को लॉन्ग टाइम प्रेस करता हूँ। तो यहाँ पे यूट्यूब एप्लीकेशन के साथ साथ आप किसी भी एप्लीकेशन को सेट कर सकते हैं। जैसे कि मैंने यूट्यूब सेलेक्ट किया, आप चाहें तो फ्लैश लाइट को सेट कर पाएंगे। किसी की ऑडियो रिकॉर्ड करना चाहते हैं आप, उसको पता नहीं चले तो आप रिकॉर्ड को भी सेट कर सकते हैं। डायरेक्टली लॉक स्क्रीन से ही ऑडियो रिकॉर्ड होना शुरू हो जाएगा। यूट्यूब एप्लीकेशन की जगह आप फेसबुक जो एप्लीकेशन है उसको सेट कर सकते हैं और चाहें तो यहाँ पे कोई भी एप्लीकेशन आप अपना लगा सकते हैं। क्योंकि एक्शन में जाने के बाद आपको कुछ और भी फीचर मिल जाएंगे, जैसे कि आप चाहें तो यहाँ पे अपना जो कैमरे के एक्शन है उनको भी लगा सकते हैं। एक स्टेप और वापस आ जाइए, यहाँ पर प्रेस एंड होल्ड पावर बटन का फीचर देखने को मिल जाता है। अभी आप लॉन्ग टाइम पावर बटन को प्रेस करेंगे तो यहाँ पे आप देखोगे गूगल असिस्टेंट ऑन हो जाता है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद पावर मेन्यू को सेट करेंगे तो आप लॉन्ग टाइम पावर बटन को प्रेस करने पर आप गूगल असिस्टेंट को हटा के पावर ऑप्शन को देख पाएंगे। यहाँ पर आपको इजी टच का फीचर देखने को मिलेगा, जिसको आप ऑन कर दीजिए। स्क्रीन पर अब आपको एक बॉल देखने को मिल जाएगी। इस पर टैप करके आप बहुत सारे शॉर्टकट को अप्लाई कर सकते हो, एक्सेस कर सकते हो, जैसे कि स्क्रीनशॉट, कैलकुलेटर, स्क्रीन को रिकॉर्ड करना हो, फ्लैश लाइट ऑन करना हो, आप इसको चेंज भी कर सकते हो। जैसे ही डबल टैप करेंगे इसके ऊपर आपका कैलकुलेटर ओपन हो जाएगा। तो डबल टैप को आप यहाँ पर सेलेक्ट करने के बाद कैलकुलेटर को सेट कर दीजिए। अब आप इसके ऊपर डबल टैप कीजिए कुछ इस तरह से, आप देखोगे डायरेक्टली कैलकुलेटर ओपन हो चुका है। तो किसी भी एप्लीकेशन को आप एक्सेस करना चाहते हो बहुत ही फास्ट, तो यहाँ पर आप उसको अप्लाई कर पाओगे। तो double tap, three tap and यहाँ लॉन्ग टाइम प्रेस करने पे सब कुछ आप एक्सेस अपने हिसाब से कर सकते हो। ब्यूटी फेस का एक फीचर देखने को मिल जाएगा जिसको आपको ऑन करना है। अब आपके फोन पे कभी भी वीडियो कॉल होगी तो वीडियो क्वालिटी आप काफी अच्छी यहाँ पर देख पाओगे। टाइम एट एक्सेस पर क्लिक करके आप अपने फोन को बार बार टाइम सेट कर सकते हैं, अप्लाई, जो फ्लाइट मोड है उसको भी सेट कर सकते हैं। इस फोन में आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलती है, तो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले भी इस फोन में मिल जाएगा, जिसको सेट करने के लिए फोन की सेटिंग में चले जाइए। यहाँ पर आपको डिस्प्ले देखने को मिल जाएगा। इसके नीचे मिलेगा लॉक स्क्रीन वॉलपेपर, जिस पर आप क्लिक करके ऑलवेज ऑन डिस्प्ले पर क्लिक करेंगे और इस फीचर को ऑन कर लेंगे। ऑलवेज ऑन स्टाइल आप क्या सेट करना चाहते हो, यहाँ पे बहुत सारे स्टाइल देखने को मिलेंगे, जिनमें आपको analogue clocks and digital clock वगैरह सब कुछ देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आप टाइमर, टेक्स्ट, नेम वगैरह सब कुछ सेट कर सकते हो, किस साइड से शो होना चाहिए ये सब आप अप्लाई कर पाओगे।
लॉक स्क्रीन सेटिंग पर क्लिक करने के बाद आप अपनी लॉक स्क्रीन को काफ़ी अच्छे से कस्टमाइज कर सकते हैं, जैसे कि आपको यहाँ पर जो डायलर देखने को मिलता हो इसको रिमूव करना हो या फिर कोई भी कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन डालनी हो या फिर आप अपने साइन डालना चाहते हैं, वो सब कुछ आपको यहाँ पर स्क्रीन का कंट्रोल देखने को मिल जाता है। टाइमर पर क्लिक करके आप डिफरेंट तरह का टाइम फॉर्मेट चेंज कर सकते हैं, इसका कलर बदल सकते हैं, अलग-अलग स्टाइल में इसको दिखा सकते हैं। इसके अलावा आपको यहाँ पर जो इस साइड का जो ऑप्शन देखने को मिलता है शॉर्टकट, वो भी आप यहाँ से रिप्लेस कर पाओगे। तो ये शॉर्टकट काफ़ी डिफरेंट आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि आप यहाँ से इसको चेंज कर सकते हैं। इस फोन में ऐप लॉक, ऐप हाइड जैसे सभी फीचर देखने को मिल जाएंगे। तो आई मैनेजर को ओपन करने के बाद यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, इस तरह से आपको एग्री पर क्लिक करना है और यहाँ पर इस आइकन पर क्लिक कीजिए। जैसे ही क्लिक करेंगे आपको ऐप इनकैप्शन पर क्लिक करना है। कोई भी प्राइवेसी लॉक सेट करने के बाद आप इस फोन में ऐप्स को हाइड और लॉक कर सकते हैं। तो ये कुछ अमेजिंग हिडन फीचर थे इस फोन के, जो कि काफी यूजफुल थे। आशा करते हैं इनके बारे में जान के आपको काफी अच्छा लगा होगा, वीडियो भी अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। तो।